नमस्कार दोस्तों, agra Ki Rasoi में मैं वर्षा वर्मा आपके लिए लेके आई हूँ lehsun pyaj ki chatpati chutney। तो इस चटनी को बनाना बहुत ही आसान है, तो आप भी अगर एक बार बनाएंगे तो बार-बार खाना पसंद करेंगे। तो पसंद आए तो लाइक शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए दो बड़े प्याज ले लिए मैंने काट के, और 10 से 12 लेंगे लाल मिर्ची, तो आप कम भी ले सकते हैं। 1 इंच अदरक लिया है, 20-25 कलियाँ लहसुन की, और 1 चम्मच सूखा धनिया लिया है। तो सबसे पहले चटनी को पीस लेंगे। तो मिक्सी जार ले लेते हैं और मिक्सी जार में सभी चीज़ों को हम पहले डाल लेते हैं। तो सारी चीज़ें मैंने डाल ली है। अब एक टमाटर डाल लेंगे, तो आप दो भी डाल सकते हो, पर मैंने एक डाला है। 1 चम्मच अमचूर पाउडर डाल लेंगे और 2 चम्मच पानी डालकर चटनी को हम पीस लेते हैं। तो चटनी को मैंने पीस लिया है। तो देखिए कितनी अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। तो इस चटनी को हम एक बाउल में से निकाल लेंगे। तो पहले ढक्कन में से चटनी को निकाल लेते हैं जो इस पर चिपक गई है, और जार में से भी चटनी को मैंने निकाल लिया। अब चटनी को हम छौंक लेंगे। तो गैस पे मैंने एक पैन चढ़ा दिया है और पैन में हम 2 बड़े चम्मच ऑयल डाल लेते हैं। ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो जैसे ही ऑयल गर्म होता है आधा चम्मच कलौंजी डालेंगे और कलौंजी को अच्छे से भून लेंगे। तो कलौंजी हमारी भुन चुकी है। तो जो चटनी पीस के रखी है, थोड़ी-थोड़ी चटनी हम पैन में डाल देंगे। तो थोड़ा-थोड़ा ही करके डालें, वरना तेल छिटकता है तो आप जल भी सकते हैं। तो पूरी चटनी को हम पैन में मैंने इसमें डाल दिया है। तो अब एक बार चटनी को अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। तो चटनी को मिक्स कर लिया है और 2 चम्मच बाउल को धो के मैंने पानी डाल लिया, जिससे पूरा फ्लेवर इसके अंदर आ जाएगा। अब चटनी को मीडियम गैस पर बराबर चलाते हुए 5 से 6 मिनट हम पका लेंगे। तो चटनी को छोड़े नहीं, बराबर चलाते हुए पकाएं। तो 5 मिनट करीब हो चुकी है। देखिए चटनी हमारी इस तरह से बन गई है। अब इसमें 1 चम्मच नमक डालेंगे, तो आप टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो नमक डालकर भी चटनी को 1-2 मिनट और पकाएंगे। तो देखिए टोटल 6 से 7 मिनट लगी है चटनी बनने में। बहुत ही अच्छी चटनी बनके तैयार हुई है, तेल भी रिलीज करने लगी है। अब चटनी को हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो आपको चटनी की रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताया करें। तो फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। Thank you.